नमस्कार, News@9 प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं amrit upadhyay। आइए सबसे पहले आज की हेडलाइंस देखते हैं। ईस्ट एशिया समिट में शामिल होंगे उपराष्ट्रपति। भारत आसियान संबंधों की 30वीं सालगिरह, कंबोडिया करेगा मेजबानी। ब्रिटेन से आएगी शिवाजी की तलवार। ब्रिटेन के पीएम ऋषि सुनक से वार्ता। मराठा साम्राज्य के संस्थापक थे छत्रपति शिवाजी। और मौलाना अबुल कलाम की जयंती आज, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के तौर पर मनती है जयंती। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे युवा अध्यक्ष का रिकॉर्ड। चलिए खबरों की शुरुआत करें, उससे पहले एक बार फिर बता दूं मैं कि अगर आप इस बुलेटिन की पीडीएफ चाहते हैं या पीडीएफ फॉर्मेट में इसे पढ़ना चाहते हैं तो amrit upadhyay 007 टेलीग्राम चैनल पर जाइए, यहां इसकी पीडीएफ रोजाना मिलती है। आइए खबर शुरू करें। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ 17वीं ईस्ट एशिया समिट में शामिल होंगे। ईस्ट एशिया समिट और आसियान इंडिया कॉमेमोरेटिव समिट की मेजबानी कंबोडिया के द्वारा की जाएगी। गौरतलब है कि वर्तमान में आसियान की अध्यक्षता कंबोडिया के पास है। इस साल भारत आसियान संबंधों की 30वीं सालगिरह मनाई जा रही है। इसे आसियान इंडिया फ्रेंडशिप ईयर का नाम दिया गया है। ईएएस यानी ईस्ट एशिया समिट रणनीतिक वार्ता के लिए इंडो पैसिफिक के सभी मुख्य देशों की प्रीमियर फोरम है। इसका गठन साल 2005 में हुआ था। इसका पहला सम्मेलन मलेशिया के कुआलालंपुर में हुआ था। ईएएस ने पूर्वी एशिया के भू राजनैतिक और रणनीतिक रूप से आगे बढ़ने में अहम भूमिका निभाई है। इसमें आसियान देशों के अलावा जापान, दक्षिण कोरिया, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, यूएसए, रूस और भारत शामिल हैं। भारत इसके संस्थापक सदस्यों में से एक है। आसियान के सदस्यों में Brunei, Cambodia, Indonesia, Malaysia, Myanmar, Singapore, Thailand, Philippines, Laos और वियतनाम शामिल हैं। इस खबर की अहमियत को समझने के लिए साल 2015 में UPSC द्वारा पूछे गए एक सवाल पर गौर करिए। भारत निम्नलिखित में से किसका या किनका सदस्य है? एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग, दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों का संगठन यानी आसियान, पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन यानी ईस्ट एशिया समिट। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। केवल एक और दो, केवल तीन, एक, दो और तीन, या फिर भारत इनमें से किसी का भी सदस्य नहीं है। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी यानी भारत ईस्ट एशिया समिट का सदस्य है। 11 नवंबर को मौलाना अबुल कलाम आजाद और आचार्य जेबी कृपलानी की जयंती मनाई जाती है। मौलाना अबुल कलाम आजाद स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे, इसलिए इस दिन को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के तौर पर भी मनाया जाता है। वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रमुख नेता, लेखक और स्वतंत्रता सेनानी थे। उनके कार्यकाल के दौरान साल 1951 में देश के पहले इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी का गठन हुआ। साथ ही 1953 में यूनिवर्सिटी ऑफ ग्रांट कमीशन भी अस्तित्व में आया। उन्होंने उर्दू में एक वीकली जर्नल अल हिलाल की शुरुआत की थी। वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे युवा अध्यक्ष थे। उन्हें साल उन्नीस में मरणोपरांत भारत रत्न से नवाजा गया था। जीवटराम भगवान दास कृपलानी यानी जेबी कृपलानी को आचार्य कृपलानी के नाम से जानते हैं। वे महान गांधीवादी और समाज सुधारक थे। वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष साल 1946 में बने और देश की स्वतंत्रता तक इस पद पर रहे। उन्हें आचार्य की उपाधि से गुजरात विद्यापीठ में अध्यापन के दौरान नवाजा गया था। महाराष्ट्र के संस्कृति मंत्री ब्रिटिश प्रधानमंत्री ऋषि सुनक के साथ वार्ता में हैं। इस वार्ता का मकसद छत्रपति शिवाजी महाराज की जगदम्बा तलवार को भारत वापस लाना है। गौरतलब है कि साल 2024 में छत्रपति शिवाजी महाराज के तिलक के 350 साल पूरे हो रहे हैं। महाराष्ट्र सरकार इस समारोह को बड़े स्तर पर आयोजित करना चाहती है। ब्रिटेन से तलवार वापस लाने पर समारोह को बूस्ट मिलेगा। इतिहासकार इंद्रजीत सावंत के मुताबिक ब्रिटेन से तलवार को वापस लाने की मांग बेहद पुरानी है। इसकी सबसे पहले मांग लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक के द्वारा की गई थी। जगदम्बा तलवार शिवाजी चतुर्थ के द्वारा प्रिंस ऑफ वेल्स को सौंपी गई थी। आपको बता दें कि सत्रहवीं शताब्दी के अंत तक दक्कन में शिवाजी के नेतृत्व में एक शक्तिशाली राज्य का उदय हुआ, जिससे मराठा राज्य की स्थापना हुई थी। उनका जन्म 1630 में शाहजी और माता जीजाबाई के यहाँ हुआ था। मुगलों और बीजापुर के खिलाफ विद्रोह ने उन्हें प्रसिद्ध व्यक्तित्व बनाया। वे अपने विरोधियों के खिलाफ गुरिल्ला युद्ध कला का प्रयोग करते थे। उन्होंने चौथ और सरदेशमुखी पर आधारित राजस्व संग्रह प्रणाली की सहायता से मजबूत मराठा राज्य की स्थापना की। नीरव मोदी मामले में लंदन हाईकोर्ट ने अपील को खारिज करते हुए भारत को एक्स्ट्राडिशन यानी प्रत्यर्पण का आदेश दिया है। प्रत्यर्पण को सरल शब्दों में सौंपा जाना कहा जाता है। इस मामले में यूके गवर्नमेंट ने साल 2021 में प्रत्यर्पण को मंजूरी दे दी थी, लेकिन अभी तक नीरव मोदी को भारत नहीं लाया जा सका है। भारत और यूके के बीच प्रत्यर्पण संधि साल उन्नीस सौ बानवे में हुई थी। भारत में विदेश मंत्रालय प्रत्यर्पण से जुड़े मामलों के लिए सेंट्रल अथॉरिटी है। भारत में इन मामलों से निपटने के लिए इंडियन एक्स्ट्राडिशन एक्ट 1962 काम करता है। प्रत्यर्पण से मतलब ऐसे अपराधियों पर कार्रवाई से है जिन्हें एक देश द्वारा दूसरे देश में भेजा जाता है, जहां पर अपराध को अंजाम दिया गया होता है। आइए देखते हैं आज के बुलेटिन पर आधारित क्या सवाल बन सकते हैं। पहला सवाल है, निम्नलिखित में से किस साम्राज्य द्वारा चौथ और सरदेशमुखी कर लगाया जाता था? मराठा, पाल, चोल या फिर चालुक्य। अगला सवाल है, मौलाना अबुल कलाम आजाद के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उन्होंने वीकली जर्नल अल हिलाल की शुरुआत की। वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे युवा अध्यक्ष थे। नीचे दिए गए कूटों का प्रयोग कर सही कथन या कथनों का चुनाव कीजिए। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक नहीं दो। आइए देखते हैं पिछले बुलेटिन पर आधारित क्या सवाल मैंने पूछे थे और उनके सही जवाब क्या है। पहला सवाल था, भारत में क्रिटिकल इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर किस कानून के तहत घोषित किए जाते हैं? निजी डेटा संरक्षण विधेयक 2019, सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000, इंडियन टेलीग्राफ एक्ट 1885 या फिर राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम 1980।
सही जवाब है इसका विकल्प बी, यानी सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000। अगला सवाल था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। WUHAN DECLARATION आर्द्र भूमियों से संबंधित है। MANGROVE ALLIANCE फॉर क्लाइमेट को कॉप 27 के दौरान लॉन्च किया गया था। Ayushman Bharat digital health mission को नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के द्वारा लागू किया जाता है। नीचे दिए गए कूटों का प्रयोग कर सही उत्तर चुनना था। केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन या फिर एक दो और तीन। इस प्रश्न का सही जवाब है विकल्प डी, यानी तीनों कथन सही हैं। तो आज के इस बुलेटिन में इतना ही रखते हैं। उम्मीद है कि आपको ये पहल ठीक लग रही होगी। अपने दोस्तों के साथ इस बुलेटिन को ज़रूर शेयर कीजिए और StudyIQ IAS हिंदी को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। जो प्रश्न आज मैंने पूछे हैं कमेंट बॉक्स में उनका जवाब ज़रूर दीजिए। कल रात 9 बजे आपसे मुलाकात होगी पूरे हफ्ते के कंपाइलेशन के साथ। अपना ख्याल रखिए, ठीक से पढ़ाई कीजिए। नमस्कार।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।